क्या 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 टेंस टफ है? रियली? इस वीडियो को देखने के बाद में आपको ये जो Tenses का हो फोबिया है, जो आपको डर है, जिसमें लगता है कि Tenses टफ है, आज दूर करने वाला हूं भाई। मैं 15 दिन का जो कोर्स है, मात्र 40 मिनट के इस वीडियो में आपको डिटेल एक्सप्लेन करने वाला हूं, सारे Tenses डिटेल बताने वाला हूं। आपने अभी तक यूट्यूब पर इतने डिटेल में चीजों को नहीं पढ़ा होगा। आज मैं आप लोगों को अफर्मेटिव सेंटेंसेस कैसे बनते हैं, ये देखिए अफर्मेटिव के सारे स्ट्रक्चर लिखे हुए हैं, साथ में आपको नेगेटिव सेंटेंस कैसे बनते हैं, साथ में आपको बताऊंगा इंटरोगेटिव सेंटेंसेस किस तरीके से स्टडी करते हैं हम लोग, साथ में डब्ल्यूएच और हु पैटर्न किस तरीके से बनता है, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आपके लिए जानना बहुत ही जरूरी है वो ये कि इंटरोगेटिव के साथ में नेगेटिव को कैसे लगाते हैं, हम नेगेटिव सेंटेंस को कैसे यूज करते हैं। जैसे मैंने आपसे कहा आप इंग्लिश क्यों बोलते हो, why do you speak English, आप इंग्लिश क्यों नहीं बोलते हो, why don't you speak English. तो ये सेंटेंस आपका WH plus interrogative plus negative है। बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग तरीके से आज सारी चीजें आपको बताने वाला हूं स्टूडेंट्स। तो मैं चाहूंगा पूरे सेशन को एंड तक देखें। साथ में आपको बताऊंगा इसमें मैं एक बहुत ही अच्छी शानदार बात कि कुछ ऐसी वर्ब होती हैं जो कि जो कि जो कि कॉन्टिन्यूअस टेंस के साथ यूज नहीं होती है, स्टेटिव वर्ब्स जिन्हें हम लोग कहते हैं। इन स्टेटिव वर्ब्स को कैसे यूज करते हैं और कैसे यूज नहीं करते हैं वो भी डिटेल बताने वाला हूं। चलिए स्टूडेंट इस सेशन को शुरू करते हैं। Let's start the video. सबसे पहले तो स्टूडेंट्स हम लोगों को पता होना चाहिए कि Tenses जो होते हैं उनमें कितनी चीजें होती हैं, वो किस तरीके से एग्जिस्ट करते हैं। So let me tell you, सबसे पहले तो हम लोग समझते हैं Tenses क्या है भाई। तो Tenses जो है आपके, अगर आपसे कोई कहा जाए कि भैया बताइए Tenses क्या है, तो आपको जो है सिंपल सा एक कॉन्सेप्ट उनको बताना है कि भाई जो टेंस है आप लोगों के, इनका हिंदी मतलब होता है काल। ये समय को दर्शाने का काम करते हैं, समय को दर्शाने का काम करते हैं, मतलब कि आपको बताते हैं कि आप कौन से समय में कौन सा काम कर रहे हैं। इसलिए इनको तीन कैटेगरीज में जो है रखा गया है। पहली कैटेगरी जो है वो है प्रेजेंट टेंस, दूसरी जो है वो है पास्ट टेंस, तीसरी जो है वो है फ्यूचर टेंस। तो इस तरीके से तीन इंडिविजुअल अलग-अलग कैटेगरीज इनकी रखी गई है और इनको सेंटेंस के बेसिस पर चार डिफरेंट कैटेगरीज में बांटा गया है, जिसमें पहली है सिंपल, दूसरी है कॉन्टिन्यूअस, तीसरी है परफेक्ट और चौथी है परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। मतलब कि ये बात तो आप सभी बहुत अच्छे समझते होंगे। अब करना क्या है वो देखिए कि सिंपल के आपको जो है तीन टेंस बनाने हैं। मैं यहां से एक लाइन खींच देता हूं तो आपको अलग ही वो क्लियर हो जाए। आप देख सकते हैं यहां पर ये सिंपल के हम लोगों ने तीन टेंस बनाए हैं, राइट। अब ये सिंपल के जो तीन टेंस हम लोगों ने बनाए हैं, आप इसको कुछ इस तरीके से भी लर्न कर सकते हैं। जैसे आपने किसी से कहा फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए ये देखिए, आप एक लाइन ऐसा हम लोग कर देते हैं, इसको बंद कर देते हैं कुछ इस तरीके से, और ये जो है आपका कॉन्टिन्यूस हो गया है, ये जो है आपका परफेक्ट हो गया, नीचे के जो हो गए परफेक्ट कॉन्टिन्यूस हो गए। अब आपको क्या करना, देखिए present simple, past simple, future simple, present continuous, past continuous, future continuous, present perfect, past perfect, future perfect, present perfect continuous, past perfect continuous और फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूस। मतलब पूरे 12 टेंस आपके सामने आ चुके हैं। अब इन 12 Tenses को कैसे समझना है वो मैं आपको बताने वाला हूं। तो आप लोग बहुत ही केयरफुली सुने और आपको बता दूं पूरे पांचों सेंटेंसेस बताऊंगा भाई, अफर्मेटिव बताऊंगा, नेगेटिव बताऊंगा, नेगेटिव इंटरोगेटिव बताऊंगा, इंटरोगेटिव बताऊंगा, इंटरोगेटिव में डब्ल्यूएच जो बनता है वो बताऊंगा, डब्ल्यूएच को नेगेटिव कैसे बता दे वो बताऊंगा, लास्ट में जो हु पैटर्न बनता है उसको बताऊंगा। इन शॉर्ट मैं आपको आज Tenses सभी बहुत ही डिटेल बताने वाला हूं। साथ में आपको स्टेट, आपको कुछ ऐसी वर्ब्स होती है जो कि कॉन्टिन्यूअस टेंस में यूज नहीं होती, वो भी आज आपको बताने वाला हूं। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले 12 टेंस के नाम आपको बोलना है। तो 12 टेंस के नाम बोलने के लिए मैंने आपको कहा है कि आपको प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर, मैं यहां पर लिख देता हूं प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर, इन तीन Tenses के साथ में आपको सिंपल, कॉन्टिन्यूअस, परफेक्ट और परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस को जोड़ना है। मतलब आपको सिंपली कहना है present simple, past simple, future simple, simple के तीन tense, present continuous, past continuous, future continuous, continuous के तीन tense, present perfect, past perfect, future perfect, perfect के तीन टेंस, और present perfect continuous, past perfect continuous और फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, इसके अलग से तीन टेंस। टोटल टेंस आपके हो गए 12। अब इनके स्ट्रक्चर्स बनाते हैं हम लोग। तो स्ट्रक्चर के लिए आप देखें कि एक सेंटेंस के अंदर होता है सब्जेक्ट, दूसरी होती है वर्ब और तीसरा होता है ऑब्जेक्ट। दो ही चीजें सेंटेंस में होती है, हम सभी अच्छे से समझते हैं। एक होता है आपका, देखिए सेंटेंस में दो चीजें मेनली होती है, पहला होता है आपका सब्जेक्ट और दूसरा होता है आपका प्रेडिकेट। अब आप इधर देखें, प्रेडिकेट और सब्जेक्ट दो चीजें होती है। तो ये देखो सब्जेक्ट तो ये लिखे हुए हैं सब में, देखो आगे सब में आपको आगे सब्जेक्ट लिखा हुआ है। दूसरा प्रेडिकेट होता है स्टूडेंट्स वर्ब और ऑब्जेक्ट। ये is M R, verb में एनजी प्लस ऑब्जेक्ट, ये प्रेडिकेट है, वाज वर ये सब आपका प्रेडिकेट है, राइट। तो यहां पर प्रेडिकेट की जब बात होती है तो प्रेडिकेट में दो चीजें आती है, एक होता है वर्ब और उस वर्ब का ऑब्जेक्ट। वर्ब आपकी दो प्रकार की हो जाती है स्टूडेंट, पहली होती है हेल्पिंग वर्ब और दूसरी होती है मेन वर्ब। ये थोड़ा सा आप लोग समझने वाली बात है। वर्ब दो प्रकार की होती है, हेल्पिंग वर्ब, मेन वर्ब। अब स्ट्रक्चर देख ले, इसमें जो is M R लिखा है ये आपकी सहायक क्रिया है, हेल्पिंग वर्ब, लेकिन वर्ब में जो आईएनजी लगा हुआ है ये आपकी मेन वर्ब है। लेकिन यहां पर आप देखें, यहां पर आपको डायरेक्ट मेन वर्ब दी है, आपको हेल्पिंग वर्ब नहीं दी हुई है। लेकिन जब आप इसे नेगेटिव करेंगे, मैं अगली स्लाइड पर आपको लेकर जाऊंगा, उसमें नेगेटिव सेंटेंस के स्ट्रक्चर आपको दिखेंगे। तो आप जब इसे नेगेटिव करेंगे इसमें do does not लगाएंगे, वो आगे मैं आपको बताऊंगा। तो इन शॉर्ट में बताना चाहता हूं कि सेंटेंस में दो चीजें होती है, सब्जेक्ट और प्रेडिकेट। प्रेडिकेट दो होते हैं, दो प्रकार के होते हैं, एक होता है वर्ब और दूसरा होता है ऑब्जेक्ट। वर्ब दो प्रकार की होती है, हेल्पिंग और मेन वर्ब। सो उम्मीद करता हूं कि आपको यह समझ में आया होगा कि एग्जैक्टली है क्या। अब हम बात करते हैं कि इनको कैसे हम लोगों को वर्क करवाना है। तो इसको वर्क करवाने के लिए आप लोग यहां पर देखेंगे सभी बहुत अच्छे से। सबसे पहला टेंस सबसे पहला टेंस है प्रेजेंट सिंपल टेंस। इस टेंस का उपयोग वहां करते हैं स्टूडेंट्स जहां पर हम कोई काम जो है ऑलवेज करें, कोई काम जो है हम समटाइम्स करें, कोई काम हम रेगुलरली करें, कोई काम हम अक्सर करते रहते हैं, वो जिसे मैंने कहा कि आप करते क्या, तो आपने कहा मैं पढ़ाई करता हूं, अब इंग्लिश में कहेंगे आई स्टडी। अब ये कॉन्सेप्ट क्या है भाई इसमें एस और ईएस वाला, तो आपको बता दूं मैं कि आपकी जो आपके जो सब्जेक्ट है आई, वी, यू, दे या इसके अलावा कोई भी प्लूरल सब्जेक्ट्स हैं, तो इसके साथ आप वर्ब में एस और ईएस नहीं लगाएंगे। बाकी जितने भी आप सब्जेक्ट बचे, जैसे ही बचा, शी बचा, इट बचा, है ना, या इसके अलावा कोई नाम आ गया, ये सब आपके सिंगुलर थर्ड पर्सन है स्टूडेंट्स, और इनके साथ आपको वर्ब में एस और ईएस लगाना है। कैसे लगाना है, जैसे आपने कहा वह हॉकी खेलता है, तो आप कहेंगे ही प्लेज हॉकी। लेकिन अगर आप कहें कि मैं हॉकी खेलता हूं, तो आप इंग्लिश में कहेंगे आई प्ले हॉकी। अब you can see the visible difference. I के साथ आपने प्ले यूज किया है स्टूडेंट, लेकिन ही के साथ आपने प्लेज यूज किया है। ऐसा क्यों हुआ स्टूडेंट? क्योंकि ही, she, it और राम ये आपके सिंगुलर थर्ड पर्सन है और इनके साथ आपको वर्ब में एस और ई एस लगाना है। मैंने कहा ना बहुत आसान चीजें पढ़ा रहा हूं, बहुत ही ईजी में, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको बताऊंगा कि बोलना भी कैसे है। अब आपको इस टेंस को स्पोकन इंग्लिश में यूज करना है भाई। तो सबसे पहले तो स्पोकन इंग्लिश में यूज करने की सबसे पहली ट्रिक समझ लो। अगर आप इसको स्पोकन इंग्लिश में यूज करना चाहते हैं तो आपको जो भी काम सुबह से शाम तक आप करते हैं, जो भी काम आप सुबह से शाम तक करते हैं, मैं अगर आपसे पूछूं कि बताइए आप सुबह से शाम तक क्या काम करते हैं, तो आप यहां पर जो भी आप काम सुबह से शाम तक करते हैं वो बताएंगे, ठीक है। तो आप इसको बताएंगे किसमें भाई, ता है, ती है, ते है, जो भी काम आप सुबह से शाम तक करते हैं बताइए। तो आपने कहा मैं सुबह छह बजे उठता हूं, तो आप इंग्लिश में कहेंगे I wake up at six o'clock in the morning, right. मैं पढ़ाई करता हूं, आई स्टडी, मैं इंग्लिश सीखता हूं, आई लर्न इंग्लिश, मैं इंग्लिश बोलता हूं, आई स्पीक इंग्लिश, मैं अपने दोस्तों की मदद करता हूं, आई हेल्प माय फ्रेंड्स। मतलब इन शॉर्ट जो भी काम आप सुबह से शाम तक कर रहे हो वो सारी सिचुएशन आपकी इस टेंस में आएगी स्टूडेंट। दूसरी बात, अगर हम बात करें कॉन्टिन्यूअस टेंस की, तो कुछ ऐसी एक्शंस होती है जो कॉन्टिन्यूअस टेंस में यूज नहीं होती है। जैसे आप कहें मैं इंग्लिश सीख रहा हूं, तो आप कहेंगे आई एम लर्निंग इंग्लिश। ये आपका प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस है, ये आपका पास्ट कॉन्टिन्यूअस है और ये आपका फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस है स्टूडेंट। मैं अभी कॉन्टिन्यूअस टेंस में आपको बताऊंगा कुछ ऐसी वर्ब्स जो कि कॉन्टिन्यूअस टेंस के साथ यूज नहीं करना है, इसीलिए बोलता हूं पूरे सेशन को केयरफुली देखना। उन्हीं स्टूडेंट्स को पूरा सेशन समझ में आएगा जो पूरे वीडियो को एंड तक समझते हुए देखेंगे भाई। तो जो भी काम आप करते हो कम से कम आपको 20 से 30 सेंटेंसेस बोलने हैं ऐसे जो काम आप सुबह से शाम तक करते हो। मैं समझता हूं, आई अंडरस्टैंड, मैं बोलता हूं, आई स्पीक, मैं लिखता हूं, आई राइट, मैं आपकी क्लास डेली अटेंड करता हूं, I attend your class daily, मैं अपने दोस्तों की हेल्प करता हूं, आई हेल्प माई फ्रेंड, मैं सुबह जल्दी उठता हूं, I wake up early in the morning, मैं कॉलेज जाता हूं, आई गो टू कॉलेज, मैं इंग्लिश पढ़ाता हूं, आई टीच इंग्लिश। जो भी एक्शंस आप सुबह से शाम तक कर रहे हो सारी एक्शंस आपकी इसमें आएंगी।
दूसरी बात, अगर हम बात करें सिंपल पास्ट टेंस की, तो यहां पर आप अप्लाई करते हैं V2। अब V2 क्या होता है भाई? वो आपकी सेकंड फॉर्म, वो आपकी जो मेनली तीन फॉर्म होती है, first form, second form, third form, तो उसमें ये जो सेकंड फॉर्म है ना, ये आप यहां पर यूज करते हो भाई। अब ये सेकंड फॉर्म क्या होती है, जैसे आपने एक वर्ब सिंपली कही स्पीक, it's a first form, इसकी सेकंड फॉर्म होती है स्पोक और थर्ड होती है आपकी स्पोकन। तो आप यहां पर इस टेंस के साथ में स्पोक को यूज करेंगे। जैसे मैंने कुछ बोला, आई स्पोक समथिंग, मैंने कुछ किया, आई डिड समथिंग, मैंने कुछ सेंटेंसेस बनाए, आई मेड सम सेंटेंसेस। आगे आपको बताऊंगा कि इस टेंस में और इस टेंस के बीच में क्या अंतर है। मतलब स्टूडेंट बहुत ज्यादा कंफ्यूज होते हैं पास्ट सिंपल में और पास्ट परफेक्ट के बीच में। आपको बताऊंगा मैं जब इस टेंस को पढ़ाऊंगा तब कि इसको कैसे यूज करना है। तो इस टेंस में जो भी काम आपने कल किया, जो भी काम आप करते थे, उसके लिए आप इस टेंस को यूज करते हैं। जैसे मैं वहां गया, आई वेंट देयर, मैं उनसे मिला, आई मेट देम, मैंने उनसे बातें करी, आई टॉक्ड विद देम। तो भाई सिंपल पास्ट टेंस के बारे में एक चीज तो अपने दिमाग में आप क्लियर कर ही ले कि सिंपल पास्ट टेंस मतलब कि जो भी काम आपने किया, ठीक है, वो काम आपने कल किया, यस्टरडे, वो काम आपने लास्ट वीक में किया, वो काम आपने लास्ट ईयर किया, लास्ट मंथ किया, तो सारी सिचुएशन आपकी जो है किसमें जाती है भाई, सिंपल पास्ट टेंस में। कल मैं उससे मिला, आई मेट हिम यस्टरडे, मैंने उससे बातें की, आई टॉक्ड विद हिम, मैंने उसकी हेल्प करी, आई हेल्प्ड हिम, मैं वहां गया, आई वेंट देयर। जो भी काम आपने किया वो सारी सिचुएशन सिंपल पास्ट टेंस में जाएगी। आपको कम से कम 15 से 20 सेंटेंसेस बोलने पड़ेंगे स्टूडेंट। और बता दूं मैं आपको वी टू, जब तक आप वो आपकी सेकंड फॉर्म लर्न नहीं करेंगे सिंपल पास्ट टेंस आपको दिक्कत देगा भाई। तो जितने भी आपकी वर्ब्स हैं, आपको टेलीग्राम ग्रुप में हमने, हमने काफी सारी वर्ब्स जो है उनके तीनों फॉर्म में सेंड करी है, तो जो लोग नहीं जुड़े हैं वो जुड़ जाए और टेलीग्राम ग्रुप से आप वर्ब लिस्ट एक बार निकाल लें ताकि आपको लर्निंग में बहुत ज्यादा हेल्प मिले। ऐसे सिंपल फ्यूचर टेंस जो है, इसमें जो भी काम आप करोगे, मैं अगर आपसे पूछूं कि आप क्या करोगे भाई, क्या प्लानिंग है आपकी, तो आप कहोगे मैं पढ़ाई करूंगा, आई विल स्टडी, मैं अपने दोस्तों की मदद करूंगा, I will help my friends, मैं वहां जाऊंगा, आई विल गो देयर, मैं इंग्लिश सीखूंगा, आई विल लर्न इंग्लिश। लेकिन कब? जो भी काम आप फ्यूचर में करोगे तब आप इस टेंस को यूज करोगे। ये इस चीज का विशेष ध्यान देना क्योंकि स्टूडेंट गलती यहीं पर करता है। अब आप देखिए यहां पर present simple tense, past simple tense, future simple tense, तीनों टेंस हमारे क्लियर हो गए, तीनों सिचुएशंस हमको समझ में आ गई। अब हमको जो करना है वो ये करना है कि भाई अब हमको कॉन्टिन्यूअस टेंस पर जंप करना है। आप सभी को बता दूं मैं कॉन्टिन्यूअस टेंस से पहले कि हम लोग जो है इसमें सारी चीजें लर्न करने वाले हैं। मतलब मैं आपको इसके जस्ट बाद दिखाऊंगा नेगेटिव, ठीक है, मैं आपको नेगेटिव में बताऊंगा कि कैसे जो है नेगेटिव सेंटेंस आपके वर्क करते हैं। फिर मैं आपको इंटरगेटिव में बताऊंगा कि कैसे इंटरगेटिव सेंटेंस डू डज से स्टार्ट होता है। फिर मैं ऐसे ही आपको डब्ल्यू एच बताऊंगा, फिर ऐसे ही मैं आपको हु पैटर्न जो है वो भी एक्सप्लेन करूंगा। मतलब आई वुड से कि आपको सारी चीजें इसमें पढ़ने को मिलेगी, राइट। तो पूरे सेशन को केयरफुली आप लोग देखना, एंड तक देखना, सारी चीजों को अच्छे से समझना, तो ही आप उसको अच्छे से समझ पाओगे और उसका पूरा ज्यादा से ज्यादा फायदा ले पाओगे। अब मैं अगर आप बात करूं कॉन्टिन्यूअस टेंस के स्टूडेंट्स, तो कॉन्टिन्यूअस टेंस में एक चीज अपने दिमाग में क्लिक करें आप, ये तीन टेंस रहते हैं कॉन्टिन्यूअस टेंस में, पहला जो है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस, दूसरा है पास्ट कॉन्टिन्यूअस, तीसरा है फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस, है ना। अब अगर मैं प्रेजेंट इनको कॉन्टिन्यूअस टेंस की बात करूं तो सबसे पहले आपको बता दूं कि कुछ ऐसी वर्ब्स होती है भाई जो कि कॉन्टिन्यूअस टेंस के साथ यूज नहीं होती है। अगर मैं कहूं love, hate, like, dislike, you know, these are the verbs. और भी काफी सारी मैंने आपके लिए स्पेशली लिस्ट बनाई है। इन वर्ब्स को आप कॉन्टिन्यूअस टेंस के साथ यूज नहीं करते, वही कैसे नहीं करते वो आप थोड़ा सा देखेंगे। देखिए ये है स्टेटिव वर्ब्स। जी हाँ students, these are the verbs, they are called stative verbs. और स्टेटिव वर्ब्स जो होती हैं they are never used in continuous tense. जी हाँ students, stative verbs are often, मैं यहां पर आपको पहले सबसे पहले समझा दूं एग्जैक्टली स्टेटिव वर्ब्स होती क्या है। So stative verbs are often related to thoughts, opinions, feelings, emotions, senses and perceptions. इन पर बेस्ड होती है आपकी स्टेटिव वर्ब्स। और इन वर्ब्स को आप कॉन्टिन्यूअस टेंस में यूज नहीं करते, मतलब इनके साथ आप आईएनजी नहीं लगाओगे। सीइंग, हियरिंग, स्मेलिंग, ऐसा नहीं कहोगे कि I am smelling, I smell, I hear, I am hearing नहीं होगा, आई हियर, और पास्ट में आप कहेंगे I heard, but you can never say I was hearing. Okay, इस चीज का विशेष ध्यान दे। I am noticing ऐसा नहीं होता, रिकॉग्नाइजिंग नहीं होता, टेस्टिंग, अपीयरिंग ऐसा कुछ नहीं होता है। In short these verbs are not used in continuous tense. आप देखेंगे यहां पर ये लव, हेट, डिटेस्ट। अब देखो भाई, नफरत करने वाला तो जितने भी वर्ड हैं इनके साथ कभी आईएनजी नहीं लगता। जैसे हेट मतलब नफरत करना होता है, डिटेस्ट यानी भी नफरत करना होता है, डिसलाइक यानी भी नफरत करना होता है, अबोर मतलब भी नफरत करना होता है। ये सारी के सारी वर्ब्स के को कभी भी आप कॉन्टिन्यूअस टेंस में यूज नहीं कर सकते। आप ये नहीं कहोगे I am hating you, I hate you बोलना है, I am hating you नहीं बोलना है भाई, डिटेस्टिंग नहीं होगा, आईएनजी नहीं लगाना है इनके साथ में, राइट। ऐसे देखो एडमिट हो गया, एक्सेप्ट हो गया, रिफ्यूज हो गया, है ना, प्रीफर हो गया, सेटिस्फाई हो गया, वांट हो गया, विश हो गया, डिजायर हो गया, प्लीज हो गया, डिस्प्ले हो गया, मीन हो गया, सपोज हो गया, थिंक हो गया, इमेजिन हो गया, रिकॉल हो गया, रिकलेक्ट हो गया, कीप हो गया, डिजर्व हो गया। These verbs will never be used with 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 continuous tense. Student, point to be noted. ये सारा का सारा आप स्क्रीनशॉट ले ले, बिल्कुल नोट कर ले सारी सारी वर्ब्स को, इनको आपको कॉन्टिन्यूअस टेंस के साथ में यूज नहीं करना है। चलिए स्टूडेंट, मैं आगे आपको लेकर चलता हूं। तो आगे हम लोग देखने वाले हैं, अ, कॉन्टिन्यूअस टेंस को। तो कॉन्टिन्यूअस टेंस का स्लाइड हमारा ये रहा। ओके, अब आप देखो कॉन्टिन्यूअस टेंस की अगर हम लोग बात करें तो कॉन्टिन्यूअस टेंस में आप लोगों के लिए स्पेशली यहां पर पूरे स्ट्रक्चर हम लोगों ने लिख दिए हैं, आप देख सकते हैं। ये आपका कॉन्टिन्यूअस टेंस में प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस, जिसमें आप is M R I N G लगाते हैं, सबसे सरल, पास्ट में वाज वर और फ्यूचर में will be. अब आपको बताने की जरूरत नहीं इसका लगाना है, एम का लगाना है, आर का लगाना है। इज आप सिंगुलर के साथ, आई के साथ एम और प्लूरल के साथ आपको आर लगाना है। ऐसे ही सिंगुलर के साथ आप वाज लगाएंगे और प्लूरल के साथ वर लगाएंगे, और will be और शैल बी तो सभी के साथ यूज होता है। इसका यूज वहां होता है स्टूडेंट जहां पर आप कोई काम कर रहे हैं। तो रहा है, रहा था और रहा होगा। बहुत ही ज्यादा इजी तरीके से आप इसको समझ सकते हैं। जैसे आपने कहा मैं इंग्लिश बोलता हूं तो आई स्पीक इंग्लिश, मैंने इंग्लिश बोली आई स्पोक इंग्लिश, मैं इंग्लिश बोलूंगा आई विल स्पीक इंग्लिश, मैं इंग्लिश बोल रहा हूं I am speaking English. Remember one thing students, जैसे बता रहा हूं वैसे प्रैक्टिस भी करना है, क्योंकि सीख तो बहुत जाओगे but you can never speak until unless you practice. So practice matter करती है, practice matters in learning. This is very much important everyone, because you are learning spoken English course. आप एक स्पोकन इंग्लिश कोर्स लर्न कर रहे हैं तो इसके लिए आपको बोलना पड़ेगा, ज्यादा से ज्यादा उस चीज की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। सो, मैं इंग्लिश सीख रहा हूं, लर्निंग इंग्लिश, मैं इंग्लिश सीख रहा था, आई वाज लर्निंग इंग्लिश, और मैं इंग्लिश सीख रहा हूं, I will be learning English. ये यूज कहां होता है? जो काम हम फ्यूचर में कर रहे होंगे। जैसे कल आपका बर्थडे, तो आपने कहा कल इस समय पर मैं केक काट रहा हूं, सो आप कहेंगे इंग्लिश में I will be cutting cake on this time tomorrow. In short will be cutting cake आप वहीं यूज करेंगे जहां पर फ्यूचर में आप कोई काम कर रहे होंगे। अगर बात आप प्रेजेंट की करेंगे तो वहां आप इसको यूज नहीं करेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट रूल है जो आपको माइंड करना है। इसके बाद में जो काम आप कर चुके हैं या फिर जो काम आपने कर लिया है, कम ऑन, जो काम आप कर चुके हैं या कर लिया है तो वो परफेक्ट टेंस में आ जाओगे आप। परफेक्ट टेंस के भी तीन टेंस बनेंगे, present perfect, past perfect, future perfect. Perfect tense को याद रखने की ट्रिक याद रखना, हैज के साथ वी थ्री, हैड के साथ वी थ्री और विल हैव के साथ वी थ्री. वी थ्री मतलब पास्ट पार्टिसिपल वर्ब की थर्ड फॉर्म आपको इसमें यूज करनी है स्टूडेंट। ये आपका परफेक्ट टेंस, ये आपका कॉन्टिन्यूअस टेंस, ये आपका सिंपल टेंस। मतलब आप नाइन Tenses को बहुत आसानी से समझ सकते हैं। पास्ट में जो काम आप कर चुके थे और फ्यूचर में जो काम आप कर चुके होंगे। वही परफेक्ट टेंस को अगर आपको समझना है तो परफेक्ट टेंस को इस ट्रिक से भी आप समझ सकते हैं कि परफेक्ट टेंस मतलब जो भी काम आपने परफेक्टली कर लिया है। ये देखो तीनों परफेक्ट की अगर मैं बात करूं तो जो भी काम आपने परफेक्टली कर लिया है या कर चुके हो, ठीक है। मैंने आपसे कहा ग्रेजुएशन हो गया भैया आपका, yes I have completed my graduation. आपको हैव जो है वो कहां लगाना है, आपको हैज कहां लगाना है वो देख लीजिए आप। मैं आपको बता दूं कि आपको हैज और ये हैव, आपको आई के साथ, यू के साथ, वी के साथ, दे के साथ, जिनके साथ आप वो आपकी फर्स्ट फॉर्म इस टेंस में यूज कर रहे थे उन सब के साथ आपको लगाना है हैव। और जिनके साथ आप जो है एस और एस लगा रहे थे, जैसे एस और एस आपने किस किस के साथ लगाया था, ही she it name के साथ लगाया था, इनके साथ आप हैज लगाएंगे, क्योंकि हैज बना किससे आपको पता है, हैज बना आपके हैव में ई एस लगाकर। जब आप हैव में ई एस लगाते हैं तो ये हैव्स नहीं बनता है, ये बन जाता है has. That is why students, right. तो आप लोगों ने जो भी काम कर लिया है, मैंने अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है, I have completed my graduation, वे चले गए हैं, दे हैव गॉन, वह एक अच्छा इंसान बन चुका है, now he has become a good person.
Now he has become a gentle person, now he has become gentleman. मान लो कोई व्यक्ति पहले क्रिमिनल था और बाद में जेंटलमैन बन गया, तो आप क्या कहोगे? Now he has become gentleman. Okay, उसने अपना काम पूरा कर लिया है, he has completed his work. मैंने अपना काम पूरा कर लिया था। अब बात करता हूं सिंपल पास्ट टेंस और पास्ट परफेक्ट के बीच में क्या डिफरेंस है भाई। बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं इन दो Tenses को लेकर। तो आपको बता दूं, जैसा कि मैंने आपसे कहा कि yesterday, last week, last month, last year या कोई भी ईयर की बात हो, जैसे 1885, ठीक है, मैंने कहा the queen Lakshmi Bai fought against Britishers in 1985। सो आप देख सकते हैं कि मैंने क्या कहा, फॉट अगेंस्ट, मैंने सिंपल पास्ट टेंस में ये स्ट्रक्चर को कहा। अब आप कहोगे सर ये बात तो बहुत पुरानी है, तो आपको ये वाला टेंस यूज करना चाहिए। आप समझे नहीं, ये वाला टेंस वहां यूज नहीं होता भाई, ये टेंस वहां यूज होगा जो काम कहीं पर हुआ था उसके बाद कोई काम हुआ। जैसे देखिए मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं, आपके आने से पहले मैंने अपना काम कर लिया था, तो I had done my work before you came. तो देखो मैंने क्या कहा, मैंने अपना काम कर लिया था आपके आने से पहले, I had done my work before you came. तो यहां पर आपका सिंपल पास्ट टेंस यूज होगा, यहां पर आपका पास्ट परफेक्ट टेंस होगा, सॉरी यहां पर आपको इस बेसिस पे पास्ट परफेक्ट टेंस को यूज करना है, ये समझिए आप, राइट। तो पास्ट परफेक्ट टेंस होता कहां पर यूज है, जो काम पास्ट में हमने किया था और उसके बाद कुछ काम हुआ, वहां पर इसका पहला यूज है। दूसरा इसका यूज है कि जब आप डायरेक्ट इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं तो याद रखना हैज़ का पास्ट में क्या हो जाता है, हेड हो जाता है। दूसरा यूज ये है, जैसे he said I have done my work, तो इसको इनडायरेक्ट में आप कहेंगे he said that I sorry he said that he had done his work. तो इस तरीके से आपका सेंटेंस डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज होता है, वहां पर आप पास्ट परफेक्ट टेंस को यूज करते हैं। तो पास्ट परफेक्ट टेंस के ऐसे कोई स्पेसिफिक यूजेस नहीं है, कोई इंडिविजुअल यूजेस नहीं है भाई, इस चीज का थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखें। और मैंने एक बिफोर और आफ्टर जो कंजंक्शन पर बेस्ट वीडियो है उसमें बताया था आपको कि आपको आफ्टर के वाले सेंटेंस और बिफोर वाले सेंटेंस में कैसे हेड को यूज करना वो देख लीजिएगा, उसमें आपको काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी। इसके बाद बात करता हूं मैं फ्यूचर परफेक्ट टेंस की। तो फ्यूचर परफेक्ट टेंस आपका वहां यूज होता है जहां पर कोई काम फ्यूचर में हो चुका होगा। फ्यूचर में हो चुका होगा मतलब जैसा आपने कहा कल तक, तो बाय टुमारो, कल तक हमने हमारा काम पूरा कर लिया होगा, तो आप इंग्लिश में कहेंगे we will have completed our work by tomorrow. ठीक है, तो देखो हमने हमारा काम कल तक पूरा कर लिया होगा, हमने हमारा काम कल तक पूरा कर लिया होगा, तो आप इंग्लिश में कहेंगे by tomorrow, by next week, by next month. You know कल तक, अगले महीने तक, अगले सप्ताह तक, अगले वीक तक। मैंने कहा कि अगले महीने तक हम इस प्रोजेक्ट को सबमिट कर चुके होंगे, मतलब we shall have, we will have. Generally with we and I we use shall have, but right now in spoken we can use will have with all. So We will have submitted our project by next week, by next month, by next year, you know. तो इस तरीके से जो भी काम आप कर चुके होंगे स्टूडेंट्स, इसके लिए आप फ्यूचर परफेक्ट टेंस का यूज करते हैं। आप करना क्या है, प्रैक्टिस, ऊपर से नीचे एक बार। वो स्कूल जाता है, ही गोज टू स्कूल, वो स्कूल गया, ही वेंट टू स्कूल, वो स्कूल जाएगा, he will go to school, वो स्कूल जा रहा है अभी, he is going to school now, वो कल स्कूल जा रहा था इस समय पर, he was going to school on this time yesterday, वो कल इस समय पर स्कूल जा रहा होगा, he will be going to school on this time tomorrow, he has gone to school, वह स्कूल जा चुका है, वह स्कूल जा चुका था, वह स्कूल जा चुका होगा uh, कल तक, he will have gone to school by tomorrow. तो इस तरीके से आपको थोड़ी सी इन लोगों की प्रैक्टिस करनी है, थोड़ी सी प्रैक्टिस हो जाएगी तो अपने आप सारी चीज प्रिपेयर हो जाएंगी। अब हम नेक्स्ट देखने वाला है present perfect continuous tense, past perfect continuous tense and future perfect continuous tense. बता दो स्टूडेंट्स, ये तीनों टेंस बहुत ही ज्यादा सरल है। इसमें आप लगाते हैं हैज हैव बीन, इसमें लगाते हैं आप हैड बीन और इसमें लगाते हैं विल हैव बीन. साथ में वर्ब में इसमें आईएनजी लगता है, क्योंकि जहां भी कॉन्टिन्यूअस टेंस आ गया है, पॉइंट टू बी नोटेड, जहां भी कॉन्टिन्यूअस टेंस आता है वर्ब में हमेशा आईएनजी लगती है। जहां भी कॉन्टिन्यूअस टेंस आता है वह वर्ब में हमेशा आईएनजी लगती है। तो आपके 12 टेंस में से 6 टेंस में देखिए आप आईएनजी लगी हुई है। आपके 6 टेंस कौन कौन से हैं, is am are, was were will be वाला कॉन्टिन्यूअस टेंस और has have had been, will have been वाला आपका, uh, जो है परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस। ऐसे 6 टेंस में आईएनजी लगी है। परफेक्ट के साथ में आप वी थ्री लगा रहे हैं, सिंपल के साथ में आप लोग यहां पर वी टू लगाए या वी वन वी फाइव यहां पर फिर अगेन विल यूज कर रहे हैं। मतलब आपको कुल मिला के लर्न करना होगा, याद रखना पड़ेगा कि कौन से टेंस के साथ वो आपकी अब कौन सी फॉर्म जो है यूज कर रहे हैं। अब मैं आपको बात करने वाला हूं कि इनको यूज कैसे करना है भाई, तो थोड़ा सा आप समझे इस चीज को कि जब आप कोई काम को एक समय से कर रहे हैं, जैसे आपने कहा मैं पढ़ा रहा हूं, तो आप इंग्लिश में कहेंगे आई एम टीचिंग, ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस है। लेकिन अगर आप कहें कि मैं सुबह से पढ़ा रहा हूं, मतलब आपको पढ़ाते हुए काफी ज्यादा टाइम हो गया, सुबह से अभी तक का समय आ गया है, तो अब आप क्या कहेंगे, I have been teaching since morning. अब यहां पर दो ऑप्शन होते हैं कि सर सिंस कहां लगा है, फॉर कहां लगा है। तो आपको बता दूं student, point of time, come on note down करते चलेंगे सारे स्टूडेंट, पॉइंट ऑफ टाइम के साथ आप सिंस लगाएंगे और पीरियड ऑफ टाइम, भाई पीरियड ऑफ टाइम के साथ में आपको जो है फोर लगाना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको पता होना चाहिए। पॉइंट ऑफ टाइम के साथ में सिंस। अब पॉइंट ऑफ टाइम की कैटेगरी में क्या क्या चीजें आती है मैं यहां पर लिख रहा हूं। पॉइंट ऑफ टाइम में आता है आपका morning, evening, afternoon, two o'clock, Sunday, Monday, Tuesday, January, February, March, सारी सिचुएशंस आपकी इसी में आती है। पीरियड ऑफ टाइम में आता है सेकंड, सेकंड से बड़ा होता है मिनट, मिनट से बड़ा होता है आवर, आवर से बड़ा होता है डे, डे से बड़ा होता है वीक। अगर हैंडराइटिंग समझ में नहीं आ रही तो सुन के लिख लें। सेकंड, मिनट, मिनट से बड़ा आवर, आवर से बड़ा डे, डे से बड़ा वीक, वीक से बड़ा मंथ।
मंथ से बड़ा ईयर, ईयर से बड़ा डिकेड, डिकेड से बड़ा century. So from second to century आपको क्या यूज करना है स्टूडेंट, फोर यूज करना है। और morning, evening, afternoon, two o'clock, Sunday, Monday, Tuesday, January, February, March, ये सब आपके पॉइंट ऑफ टाइम है। इनको पॉइंट ऑफ टाइम इसलिए कहते हैं हम लोग क्योंकि इसमें आप एग्जैक्टली पॉइंट को दिखाते हैं। और पीरियड ऑफ टाइम जैसे यहां से यहां तक का जो टाइम पीरियड है, मान लो दो घंटे का समय है, है ना, तो ये समय जो है ये टाइम पीरियड हो गया, इसलिए इसके साथ में आपको फोर लगाना है। ये विशेष ध्यान आप लोगों को देना है।
Now dear students,
अब आपको एक सेंटेंस को पूरे बारह टेंस में बोलना है। आपको एक कोई सा भी सेंटेंस आप ले लीजिए, जैसे आपने कहा वो पढ़ाई करता है, तो आप इंग्लिश में कहेंगे ही स्टडीज, उसने पढ़ाई करी, ही स्टडीड, वो पढ़ाई करेगा, ही विल स्टडी, वो पढ़ाई कर रहा है, ही इज स्टडिंग, वो पढ़ाई कर रहा था, ही वॉज स्टडिंग, वो पढ़ाई कर रहा होगा, ही विल बी स्टडिंग, वो पढ़ाई कर चुका है, ही हैज स्टडीड, वो पढ़ाई कर चुका था, ही हैड स्टडीड, वो पढ़ाई कर चुका होगा, ही विल हैव स्टडीड, वह आप कहेंगे वह सुबह से पढ़ाई कर रहा है, तो ऐसे सिचुएशन में आप कहेंगे he has been studying since morning, वह सुबह से पढ़ाई कर रहा था, he had been studying since morning. Already मैंने एक्सप्लेन कर दिया सिंस कहां लगाना, फोर कहां लगाना है। और वह पढ़ाई कर रहा होगा, he will have been studying since morning. याद रखिएगा पूरा सेशन जो है एंड तक लेकर चलना है। मैं जानता हूं इस वीडियो को देखने में काफी ज्यादा लेंदी लग रहा है आपको, बट पूरा सेशन अगर अटेंड करोगे तो अच्छा समझ में आएगा। अब मैं आपको लेकर चल रहा हूं नेगेटिव की ओर। तो नेगेटिव को आपको समझने के लिए आप देखिए स्ट्रक्चर आपके सामने सारे नेगेटिव स्ट्रक्चर्स लिखे हुए हैं, सारे Tenses के नेगेटिव स्ट्रक्चर्स आपके सामने आप लिखे हुए हैं। अब आप यहां पर सबसे पहले तो एक चीज क्लियर कर ले कि ये कैसे जो है वर्क करता है। इसको समझने के लिए आपको एक कॉन्सेप्ट समझना होगा। सबसे पहले देखिए ये है सिंपल, ये आपका सिंपल पास्ट और ये सिंपल फ्यूचर। ये अब नेगेटिव जो है, नेगेटिव स्ट्रक्चर्स वो हैं आपके। जैसे आपने कहा मैं पढ़ाई करता हूं तो आई स्टडी, अब आप कहोगे मैं पढ़ाई नहीं करता हूं तो आप कहेंगे आई डू नॉट स्टडी, मैं इंग्लिश नहीं बोलता हूं, I do not speak English, मैं वहां नहीं जाता हूं, I do not go there. तो सबसे पहले तो हमको यह देखना है कि डू कहां लगाना है, डज कहां लगाना है। तो जिनके साथ आपने एस और ई एस लगाया था ना स्टूडेंट्स, और जिनके साथ वो आपकी फर्स्ट फॉर्म लगाई थी, जिनके साथ एस और ई एस लगाया था उनके साथ अब आपको डज लगाना है, और जिनके साथ वी वन लगाया था उनके साथ आपको डू लगाना है। आपने कहा मैं इंग्लिश बोलता हूं, आई स्पीक इंग्लिश, मैं इंग्लिश नहीं बोलता हूं, I do not speak English, मैं नहीं समझता हूं, I do not understand this, मैं वहां नहीं जाता हूं, I do not go there, मैं उसकी मदद नहीं करता हूं, I do not help him, वो यहां नहीं आता, he does not come here, वो समय की वैल्यू नहीं करता है, he does not value the time, you know. तो इस तरीके से he does not value time, ये आपने नेगेटिव कर दिया भाई, उसने समय की वैल्यू नहीं करी। अब आपने कहा उसने समय की वैल्यू नहीं करी, तो नहीं करी मतलब किसकी बात हो गई, डिड की, सिंपल पास्ट की बात कर रहे हो। He did not value the time, वो वहां नहीं गया, he did not go there, उसने सेंटेंसेस नहीं बनाए, he did not make sentences, वो सेंटेंसेस नहीं बनाएगा, he will not make sentences, वो नहीं बोलेगा, ही विल नॉट स्पीक, मैं नहीं बोलूंगा, आई विल नॉट स्पीक। इसी तरीके से आपको पूरे बारह टेंस के नेगेटिव की प्रैक्टिस करनी है। इन शॉर्ट आपको अफर्मेटिव को समझने के बाद में सिर्फ टोटल प्रैक्टिस पर ही फोकस करना है। आपकी प्रैक्टिस जितनी ज्यादा अच्छी होगी, जितनी शानदार होगी, जितनी अच्छी होगी, उतना बढ़िया आपका परफॉर्मेंस होगा, उतने अच्छे से आप चीजों को लर्न कर पाएंगे। तो भाई एक सेंटेंस को अब आप नेगेटिव बोलेंगे पूरे बारह टेंस में किस तरीके से, देखिए वह इंग्लिश नहीं बोलता है, he does not speak English. और मैं इंसिस्ट करूंगा कि आप जो है प्लीज कोई भी सरल वर्ब ले यार, कभी भी कठिन वर्ब के चक्कर में या फिर ये नहीं कि कोई स्टैंडर्ड वर्ब लेकर आप सेंटेंस बनाओगे जल्दी इंग्लिश सीखोगे। आपको फिर बता दूं, जितने सरल और सिंपल सेंटेंसेस आप बोलेंगे उतना जल्दी सीखेंगे भाई। लैंग्वेज इंग्लिश टफ नहीं है, बहुत आसान है, इसलिए बहुत सिंपल सिंपल सेंटेंस आप लें। जैसे आपने कहा वो इंग्लिश नहीं बोलता, he does not speak English, उसने इंग्लिश नहीं बोली, he did not speak English, वो इंग्लिश नहीं बोलेगा, he will not speak English, वो इंग्लिश नहीं बोल रहा है, he is not speaking English, वो इंग्लिश नहीं बोल रहा था, he was not speaking English, वो इंग्लिश नहीं बोल रहा होगा, he will not be speaking English, वो इंग्लिश नहीं बोल चुका है या उसने इंग्लिश नहीं बोली है। कुछ इस तरीके से। ये देखिए मैं आपको बता देता हूं ताकि आप लोगों को चीजों को लर्न करना जो है आसान हो जाए आपके लिए। सॉरी, ये यहां पर, ये यहां पर, ये यहां पर, ये यहां नहीं आएगा, राइट। चलिए, सो भाई आपको एक सेंटेंस को कोई सा भी, उसने इंग्लिश नहीं बोली है, he has not spoken English, उसने इंग्लिश नहीं बोली थी, he had not spoken English, उसने इंग्लिश नहीं बोली होगी, he will not have spoken English, वह दो दिन से पढ़ाई नहीं कर रहा है, he has not been studying for two days, वो दो दिन से वहां नहीं जा रहा है, he has not been going there for two days, वो दो दिन से वहां नहीं जा रहा था, he had not been going there for two days, वो दो दिन से वहां नहीं जा रहा होगा, he will not have been going there for two days. In short आपकी प्रैक्टिस जितनी ज्यादा अच्छी होगी उतना अच्छा आपका परफॉर्मेंस होता होगा, उतना अच्छे से आप चीजों को बोल पाएंगे। तो आप इसको बार बार प्रैक्टिस करें। अभी आपने अफर्मेटिव किया, अब नेगेटिव करें, और इसी तरीके से जब आप इंटरोगेटिव को प्रैक्टिस करेंगे तो आप अपने अंदर एक डायनेमिक चेंजेस देखेंगे। भाई ये रहा आपका इंटरोगेटिव, जिसमें ये आपका जो सेंटेंस स्ट्रक्चर यहां पर सामने लिखे हैं आप देख सकते हैं। सबसे पहला आपका है प्रेजेंट सिंपल है, पास्ट सिंपल, फिर है फ्यूचर सिंपल, फिर है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस, फिर है पास्ट कॉन्टिन्यूस, फिर है फ्यूचर कॉन्टिन्यूस, फिर है प्रेजेंट परफेक्ट, फिर है पास्ट परफेक्ट, फिर है फ्यूचर परफेक्ट, और फिर है present perfect continuous, past perfect continuous और फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूस। और सभी में सेंटेंस की शुरुआत जो होगी ना भाई क्या से होगी, ये अपने दिमाग के अंदर फिट कर ले आप लोग कि सेंटेंस की शुरुआत आपको क्या से करनी है। क्या आप बोलते हो, डू यू स्पीक, क्या आपने बोला, डिड यू स्पीक, क्या आप बोलोगे, विल यू स्पीक, क्या आप बोल रहे हो, आर यू स्पीकिंग, क्या आप बोल रहे थे, वर यू स्पीकिंग, क्या आप बोल रहे होंगे, विल यू बी स्पीकिंग, क्या आप बोल चुके हो, हैव यू स्पोकन, क्या आप पढ़ाई कर चुके हो, हैव यू स्टडीड, क्या आप सेंटेंसेस बना चुके हो, हैव यू मेड सेंटेंसेस, क्या आप सेंटेंसेस बना चुके थे, हैड यू मेड सेंटेंसेस, क्या आप सेंटेंसेस बना चुके होंगे, will you have made sentences, क्या आप सुबह से सेंटेंसेस बना रहे हो, have you been making sentences since morning, क्या आप सुबह से सेंटेंसेस बना रहे थे, had you been making sentences since morning, और क्या आप सुबह से सेंटेंसेस बना रहे होंगे, will you have been making sentences since morning.
मतलब कि अब आपको इंटरोगेटिव की प्रैक्टिस करना है भाई। तो देखो अभी मैंने आपको जो समझाया, पहले अफर्मेटिव समझाया, फिर मैंने आपको नेगेटिव समझाया, अब मैं आपको जो समझा रहा हूं वो इंटरोगेटिव है। तो एक बार आप क्या करें, सारे सेंटेंसेस को पहले अफर्मेटिव बोले बारह में, फिर नेगेटिव बोले, फिर इंटरोगेटिव बोले, उसके बाद में फिर आप जो है again affirmative negative interrogative, affirmative negative interrogative, सारे पूरे बारह टेंस के बोले। देखो कैसे, जैसे आपने एक सेंटेंस लिया, मैं आपको जानता हूं, I know you, मैं आपको नहीं जानता, I do not know you, क्या मैं आपको जानता हूं, do I know you. ऐसे ही आप बोलेंगे मैं आपको जानता था, I knew you, मैं आपको नहीं जानता था, I did not know you, क्या मैं आपको जानता था, did I know you. मैं आपको जानूंगा, I will know you, मैं आपको नहीं जानूंगा, I will not know you, क्या मैं आपको जानूंगा, will I know you. इस तरीके से आप पूरे बारह टेंस में अफर्मेटिव, नेगेटिव और इंटरोगेटिव को बोलेंगे। इसके बाद आप डब्ल्यू एच पर जंप करेंगे। Now dear students, अब आपको इंटरोगेटिव समझ में आ गया। अब अगर आपको इंटरोगेटिव समझ में आ गया तो मेरा मानना है कि अब आपको इंटरोगेटिव प्लस नेगेटिव भी सिखा देना चाहिए भाई। तो अब आपको इसको नेगेटिव भी बनाना है। अब इसको नेगेटिव बनाने के ट्रिक सुनिएगा पहले तो आप। जैसे आप बोलते हो क्या पढ़ाई करते हो, do you study, क्या आप पढ़ाई नहीं करते हो, तो आप कहेंगे शॉर्ट में don't you study, don't you study, don't you study. और you can say do you not. Subject के बाद भी आप नॉट लगा सकते हो या फिर डू के बाद में आप इस तरीके से डोंट को लिख सकते हैं शॉर्ट में। याद रखें आपको ऐसा इसको नहीं लिखना है do not you study, अगर आप ऐसा लिखेंगे तो ये गलत हो जाएगा, पॉइंट टू बी नोटेड। अगर आप कहेंगे do not you study, it is wrong, you have to say don't you study. क्या आप इंग्लिश नहीं बोलते हो, don't you speak English. क्या आप मुझे नहीं जानते हो, don't you know मी। क्या आप क्रिकेट नहीं खेलते हो, don't you play cricket. क्या आपने क्रिकेट नहीं खेला, डिडंट you play cricket. यहां पर डिडंट लगेगा कुछ इस तरीके से, डिडंट यू प्ले क्रिकेट। क्या वहां नहीं गए, डिडंट यू गो देयर. क्या आप यहां नहीं आए, डिडंट यू कम here. क्या आप यहां नहीं आओगे। देखो विल नॉट को शॉर्ट में कहते हैं वॉन्ट, डब्ल्यू ओ एन और ये इस तरीके से एन टी, तो वॉन्ट हो जाता है। या फिर आप बोल सकते हो will you not, will you not play cricket. क्या वहां नहीं जाओगे, won't you go there, will you not go there. क्या वहां नहीं जा रहे हो, are you not going there. क्या आप इंग्लिश नहीं सीख रहे हो, are you not learning English. In short आपको इंटरोगेटिव के साथ में यस नो क्वेश्चंस के साथ में नेगेटिव भी सेंटेंस आप बना सकते हो। और let me tell you भैया, बहुत ज्यादा बोलचाल में यूज होते हैं ये सारे एक्सप्रेशंस, सारी चीजें, that is why don't take them for granted. हल्के में नहीं लेना है भाई, चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसलिए कहूंगा कि एक बार थॉरली आप प्रैक्टिस करें इसकी बहुत अच्छे से, शुरू से ही एक सेंटेंस को पूरे बारह में बोले, क्या पढ़ाई नहीं करते हो, डोंट यू स्टडी, क्या आपने पढ़ाई नहीं की, डिडंट यू स्टडी, क्या पढ़ाई नहीं करोगे, वोंट यू स्टडी, क्या पढ़ाई नहीं कर रहे हो, आर यू नॉट स्टडिंग, क्या पढ़ाई नहीं कर रहे थे, वर यू नॉट स्टडिंग, क्या पढ़ाई नहीं कर रहे होंगे, will you not be, या नॉट आएगा फिर बी आएगा। Will you not be studying, क्या पढ़ाई नहीं कर चुके हो। Have you not studied, have you not studied, क्या पढ़ाई नहीं कर चुके थे। हैड यू नॉट स्टडीड, क्या पढ़ाई नहीं कर चुके होंगे। Will you not have studied, क्या आप सुबह से पढ़ाई नहीं कर रहे हो। Have you not been studying since morning, क्या आप सुबह से पढ़ाई नहीं कर रहे थे। Had you not been studying since morning, और क्या आप सुबह से पढ़ाई नहीं कर रहे होंगे। Will you have not been studying since morning. तो कुछ इस तरीके से भैया आपके पूरे ट्वेल्व टेंस को आप नेगेटिव इंटरगेटिव बना सकते हैं। इसी तरीके से आपको नेक्स्ट पर जंप करना है जो है आपका डब्ल्यू एच। जी स्टूडेंट्स, डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव सेंटेंसेस जो है इसको भी आप नेगेटिव कर सकते हैं, लेकिन पहले तो हम इसको सीखते हैं डब्ल्यू एच में कैसे बनाना है। तो सबसे पहली चीज जो आपको आई थिंक आनी चाहिए इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए, ये आपका प्रेजेंट सिंपल, ये पास्ट सिंपल, ये फ्यूचर सिंपल, ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस, ये पास्ट कॉन्टिन्यूस, ये फ्यूचर कॉन्टिन्यूस, ये प्रेजेंट परफेक्ट, ये पास्ट परफेक्ट, ये future perfect, present perfect continuous, past perfect continuous और फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूस। अब करना क्या है भाई हम लोगों को वो देख लो। पहले तो डब्ल्यू एच वर्ड्स में कुछ लिख देता हूं यहां पर, why, what, where, how, when, how many, how much, बहुत सारे डब्ल्यू एच वर्ड्स हैं हमारे। तो हम लोग करते हैं सबसे पहले वाई को यूज करते हैं, एक ही डब्ल्यू एच वर्ड को सब में यूज करते हैं। आप इंग्लिश क्यों सीखते हो? Why do you learn English? Rohan English क्यों सीखता है? तो रोहन के साथ में डज लगेगा। Why does Rohan learn English? Rohan English क्यों सीखी? अब जैसे मैंने सीखी कहा तो डू डज की जगह डिड लग जाएगा। जैसे मैं कहूंगा सीखेगा तो विल लग जाएगा। जैसे मैं कहूंगा सीख रहा है तो इज आईएनजी लग जाएगा। मतलब जैसे ही मैं सेंटेंस को चेंज करूंगा हिंदी में, उसका इंग्लिश मीनिंग भी चेंज हो जाएगा। आप इंग्लिश क्यों सीख रहे हो? तो why are you learning English. आप इंग्लिश क्यों सीखोगे? सीखोगे गागेगी मतलब will. Why will you learn English. आप इंग्लिश क्यों सीख रहे हो? Why are you learning English. आप इंग्लिश क्यों सीख रहे थे? Why were you learning English. आप इंग्लिश क्यों सीख रहे होंगे? Why will you be learning English. आप इंग्लिश क्यों सीख चुके हो? Why have you learned English. आपने इंग्लिश कैसे सीखी है? How have you learned English. आपने इंग्लिश कैसे सीखी थी पास्ट में? How had you learn English. आप इंग्लिश कैसे सीख चुके होंगे? How will you have learned English. आप दो महीने से इंग्लिश कैसे सीख रहे हो? How have you been learning English for two month. आप दो महीने से इंग्लिश कैसे सीख रहे थे? How had you been learning English for two month. And in future you would say आप दो महीने से इंग्लिश कैसे सीख रहे होंगे? तो how will you have been learning English for two month. इसी तरीके से आपको पूरे बारह टेंस में वाई के, व्हाट के, वेयर के, हाउ के, व्हेन के, हाउ मेनी के, हाउ मच के, सब के आपको सेंटेंस बनाना है। आपको बता दूं डब्ल्यू एच वर्ड पर बेस्ड जो है मैंने एक इंडिविजुअल वीडियो बनाया, आप सर्च करें उसको, या फिर डब्ल्यू एच वर्ड पर बेस्ड जो इंटरगेटिव सेंटेंस की प्लेलिस्ट बनी हुई है उसको आप विजिट कर ले। उसमें आपको सारे जितने भी डब्ल्यू एच वर्ड्स यहाँ पर मैंने लिखे हैं सब पर डिटेल्ड वीडियो मिल जाएगा जो आपकी बहुत ज्यादा हेल्प करेगा डब्ल्यू एच वर्ड को लर्न करने में। अब हम बात करते हैं स्टूडेंट्स, अगर हमको ये समझ में आ गया तो अगर मैं आपसे कहूं कि क्या आप इसका नेगेटिव बना सकते हैं, ठीक है, मतलब आपको डब्ल्यू एच के साथ में अब आपको नेगेटिव ऐड करना है, तो आपको कुछ नहीं करना है, वही कॉन्सेप्ट है।
है ना, डोंट इस तरीके से, ये नॉट डोंट लग जाएगा। मैंने कहा क्या आप पढ़ाई नहीं करते हो, डोंट यू स्टडी, आप पढ़ाई क्यों नहीं करते हो, व्हाई डोंट यू स्टडी, आपने पढ़ाई क्यों नहीं की, व्हाई डिडंट यू स्टडी, आप पढ़ाई क्यों नहीं करोगे, why won't you study, will not को वॉन्ट हो जाएगा, या फिर नॉट को यहां भी लगा सकते हो। वही कॉन्सेप्ट है इससे पहले जो मैंने आपको बताया था, सिर्फ आगे कुछ नहीं करना है, डब्ल्यू एच वर्ड एड करना है आपको। सब में देखो आगे डब्ल्यू एच वर्ड है, बाकी सब में वही कॉन्सेप्ट है, हेल्पिंग वर्ब आएगी, फिर सब्जेक्ट आएगा, फिर मेन वर्ब आएगी और फिर ऑब्जेक्ट आएगा। मतलब आपको कोई भी एक सेंटेंस को लेकर सिर्फ उसकी बार बार आठ दस बार प्रैक्टिस करना, आपको वैसे ही वो टंग पर प्रिपेयर्ड हो जाएगा। आप इंग्लिश क्यों बोलते हो, why do you speak English, आपने इंग्लिश क्यों बोली, why did you speak English, आप इंग्लिश क्यों बोलोगे, why will you speak English, तो आप नेगेटिव। आप इंग्लिश क्यों नहीं बोलते हो, why don't you speak English, आपने इंग्लिश क्यों नहीं बोली, why didn't you speak English, आप इंग्लिश क्यों नहीं बोलोगे, why won't you speak English, आप इंग्लिश क्यों नहीं बोल रहे हो, why are you not speaking English, आप इंग्लिश क्यों नहीं बोल रहे थे, why were you not speaking English, आप इंग्लिश क्यों नहीं बोल रहे होंगे, Why will you not be speaking English, आपने इंग्लिश क्यों नहीं बोली है, Why have you not spoken English, आपने इंग्लिश क्यों नहीं बोली थी, Why had you not spoken English, आपने इंग्लिश क्यों नहीं बोली थी, Why will you have not spoken English, आप दो दिन से इंग्लिश क्यों नहीं बोल रहे हो, Why have you not been speaking English for two days, आप दो दिन से इंग्लिश क्यों नहीं बोल रहे थे, Why had you not been speaking English for two days, और आप दो दिन से इंग्लिश क्यों नहीं बोल रहे होंगे, Why will you have not been speaking English for two days. अब आप कहोगे सर आप तो फटाफट बोल लेते हो, आपको तो बोलते आ जाता है, हमको बोलने में बड़ा समय लगेगा। तो भैया बता दूं, प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। आप जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतने अच्छे से सारी चीजें आपको समझ में आएगी, आपको हेल्पिंग वर्ब की समझ डेवलप होगी और आप स्पीडली सेंटेंस को अच्छे से कॉन्फिडेंटली बोल पाएंगे। चलिए अब मैं आपको नेक्स्ट जो लेकर चल रहा हूं भाई, वो जो नेक्स्ट जिस लेवल पर मैं लेकर जाने वाला हूं आपको, that is actually who pattern, जो लास्ट वाला आपका इंटरोगेटिव सेंटेंस है, जिसे भी हम कह सकते हैं कि ये भी एक आपका इंटरोगेटिव सेंटेंस है। तो आप सबसे पहले तो इसमें देखें ये इंटरोगेटिव है, आप इसको नेगेटिव बनाना चाहे तो बना सकते हैं। पहले हम इसको देख लेते हैं इंटरोगेटिव में, फिर इसको नेगेटिव भी बनाएंगे। अब हु का मतलब होता है भाई कौन। अब आप एक बात नोटिस करेंगे कि इसमें आपको do does नहीं लगाया है, आपको do does तभी लगाना है जब आप इसको नेगेटिव बनाएंगे। अगर आप सिंपली कहते हो कौन ये करता है तो आप कहेंगे हु डज इट. कौन वहां जाता है, हु गोज देयर. कौन यहां आता है, हु कम हियर और comes here, comes here, who comes here. आपको एस और एस लगाना क्योंकि आता है, कौन आता है मतलब आप बात किसकी कर रहे हो, एक जन की कर रहे हो, तो आप इंग्लिश में कहेंगे हु कम्स हियर. और जब आप कहोगे कौन यहां नहीं आता है तो who does not come here. और कौन कौन यहां नहीं आते, ज्यादा लोग हैं मान लो, तो who do not come here. इस तरीके से आपका चलता है। अब इसको पहले पूरे बारह में हम बोलते हैं। कौन वहां जाता है, हु गोज देयर. कौन वहां गया, हु वेंट देयर. कौन वहां जाएगा, हु विल गो देयर. कौन वहां जा रहा है, हु इज गोइंग देयर. इसमें एम नहीं लगता, याद रखना। कौन वहां जा रहा था, हु वाज गोइंग देयर. कौन वहां जा रहा होगा, who will be going there. कौन वहां जा चुका है, हु हैज गॉन देयर. कौन कौन वहां जा चुके हैं, ज्यादा लोग हैं तो who all have gone there. कौन वहां जा चुका था, हु हैड गॉन देयर. कौन वहां जा चुका होगा, who will have gone there. कौन वहां सुबह से जा रहा है, who has been going there since morning. कौन कौन वहां सुबह से जा रहा है, तो who all Have been going there since morning. कौन वहां सुबह से जा रहा था? Who had been going there since morning. और कौन वहां सुबह से जा रहा होगा? Who will have been going there since morning. In short आपको हु वाले सेंटेंस की ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करनी है। आप फिर इसको चाहे तो नेगेटिव बना सकते हैं। कौन ये कर सकता है, सॉरी कौन इंग्लिश बोलता है, हु स्पीक्स इंग्लिश। कौन इंग्लिश नहीं बोलता है, who does not speak English. Who does not बोलेंगे आप, किसने इंग्लिश नहीं बोली, who did not speak English. कौन इंग्लिश नहीं बोलेगा, who will not speak English. कौन इंग्लिश नहीं बोल रहा है, who is not speaking English. कौन इंग्लिश नहीं बोल रहा था, who was not speaking English. कौन इंग्लिश नहीं बोल रहा होगा, हु विल नॉट, यहां पर नॉट लगेगा, who will not be speaking English. कौन इंग्लिश नहीं बोल चुका है, who has not spoken English. कौन इंग्लिश नहीं बोल चुका था, who had not spoken English. कौन इंग्लिश नहीं बोल चुका होगा, who will not have spoken English. कौन सुबह से इंग्लिश नहीं बोल रहा है, who has not been speaking English since morning. कौन सुबह से इंग्लिश नहीं बोल रहा था, who had not been speaking English since morning. और कौन सुबह से इंग्लिश नहीं बोल रहा होगा, who will not have been speaking English since morning. In short आप जब इनकी ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे ना तो आपको सारी चीजें क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगी भाई। तो अब आप देख सकते हैं कि मैंने अभी आप लोगों को जो चीजें पढ़ाई, इंटरगेटिव बताया, इंटरगेटिव बाद में डब्ल्यूएच बताया, फिर डब्ल्यूएच के बाद पहले आपको इंटरगेटिव यस नो वाले क्वेश्चंस बताया, नेगेटिव आपको समझाया, अफर्मेटिव सेंटेंसेस आपको समझाया, साथ में आप लोगों को स्टेटिक वर्ब समझे, स्टैटिक वर्ब समझाई कि स्टेटिक वर्ब वो वर्ब होती है जो कि जिसको आप कॉन्टिन्यूस टेंस के साथ यूज नहीं करते। इन शॉर्ट मैंने आज Tenses में आपको सारी चीजें जो भी समझानी चाहिए थी सब कुछ डिटेल में अच्छे से बताई है। अब आपके रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप इन चीजों को कैसे लर्न करते हैं। स्टूडेंट्स याद रखें सारे Tenses मैंने क्रिस्टल क्लियर अब आपको कर दिए हैं। अब आपको जिस चीज पर ज्यादा फोकस करना है वो ये कि कौन सा टेंस कैसे यूज हो रहा है। प्रेजेंट सिंपल टेंस के यूजेस, सबसे पहले आपको पूरे बारह टेंस के नाम बोलते आना चाहिए। सबसे पहले तो आपको पूरे बारह टेंस के नाम जो है वो क्लियर होने चाहिए भाई। जब आपको पूरे बारह टेंस के नाम क्लियर होंगे तो आपको लर्निंग में काफी ज्यादा इजी लगेगा, चीजें आसान लगेगी। पूरे बारह टेंस के नाम एक बार आप बोलकर देखिए, present simple, past simple, future simple, present continuous, past continuous, future continuous, present perfect, past perfect, future perfect, और लास्ट में है present perfect continuous tense, past perfect continuous tense and future perfect continuous tense. पूरे बारह टेंस के जब नाम आपको बोलते आ गए तो उसके बाद एक सेंटेंस को पूरे बारह में बोले। वो क्रिकेट खेलता है, ही प्लेज क्रिकेट, उसने क्रिकेट खेला, he will he played cricket, वो फिर क्रिकेट खेलेगा, ही विल प्ले क्रिकेट, वो क्रिकेट खेल रहा है, ही इज प्लेइंग क्रिकेट, वो क्रिकेट खेल रहा था, ही वॉज प्लेइंग क्रिकेट, वो क्रिकेट खेल रहा होगा, he will be playing cricket, वो क्रिकेट खेल चुका है, ही हैज प्लेड क्रिकेट, वो क्रिकेट खेल चुका था, ही हैड प्लेड क्रिकेट, वो क्रिकेट खेल चुका होगा, he will have played cricket, वो सुबह से क्रिकेट खेल रहा है, he has been playing cricket since morning, वो सुबह से क्रिकेट खेल रहा था, he had been playing cricket since morning, और वो सुबह से क्रिकेट खेल रहा होगा, he will have been playing cricket since morning. आप बोलेंगे सर कितना फटाफट आप बोल देते हैं, ऐसा आप भी बोलोगे भाई, मेरी गारंटी है बोलोगे, लेकिन जो आइडियाज दे रहा हूं, जो ट्रिक्स दे रहा हूं उसके अकॉर्डिंग चलोगे तब बोल पाओगे। तो जरा फटाफट फटाफट प्रैक्टिस स्टार्ट कर दो। इसी तरीके से जब आपका ये कंप्लीट हो जाए तो आप फिर आ जाना नेगेटिव पे। मैं क्रिकेट नहीं खेलता हूं, I don't play cricket, मैंने क्रिकेट नहीं खेला, I did not play cricket, मैं क्रिकेट नहीं खेलूंगा, I will not play cricket, मैं क्रिकेट नहीं खेल रहा हूं, I am not playing cricket. हम यहां पर हमारी ऑफलाइन क्लासेस में स्टूडेंट्स को ऐसे ही प्रैक्टिस करवाते हैं भाई।
और जब वो अच्छी प्रैक्टिस कर लेते हैं, जब उनका प्रैक्टिस का लेवल अच्छा पहुंच जाता है, तो अपने आप वो फटाफट ट्रांसलेट करने लगते हैं, अपने आप वो फटाफट फटाफट बोलने लगते हैं। और आप कहते हो क्या मिरेकल हो रहा है। भाई मिरेकल नहीं है, टोटल प्रैक्टिस है, टोटल अभ्यास है, टोटल मेहनत है। अब उम्मीद करता हूं कि डियर स्टूडेंट्स इस सेशन में जो आज मैंने आपको 40 से 50 मिनट का लिया, जिसमें मैंने शुरू से आपको आपकी पूरे लेवल को तैयार किया, सारी चीज़ें आपको डिटेल बताई, आई होप कि आपको समझ में आई होंगी। अब आप करो ज़्यादा से ज़्यादा इसकी प्रैक्टिस, अपने आप को करो ज़्यादा से ज़्यादा इंप्रूव, और कमेंट करके मुझे बताओ कि भाई वीडियो आपको कैसा लगा। मैं जानता हूं मैंने पूरी कोशिश करी है कि अपना बेस्ट देने की सेशन में, और उम्मीद करता हूं कि आप तक मेरे जो नॉलेज है, मेरी जो स्किल्स है वो आप तक पहुंचा पाया हूं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, फ्रेंड सर्कल के साथ में शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है इस वीडियो तक पहुंच पाए और अपने नॉलेज को इंप्रूव कर पाए, अपनी स्किल्स को बढ़ा पाए। स्टूडेंट्स, इन्हीं दुआओं के साथ फिर मिलूंगा अगले सेशन में कुछ अच्छे कंटेंट के साथ में। कमेंट करके जरूर बताना वीडियो कैसा लगा। Tata bye, have a good day.